नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 13 नवंबर को, यानी कल के डेट में जो एग्जाम हुआ था 13 नवंबर को, असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम, यानी उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग द्वारा, तो ये history का पेपर है। तो हम लोग सॉल्व करेंगे history का पेपर, और जीएस का पेपर बहुत जल्दी अपलोड हो जाएगा। तो history का यानी 31 क्वेश्चन से शुरू होगा, 100 क्वेश्चन तक जाएगा ये। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। हाँ, इसमें 5-6 क्वेश्चन ऐसे हैं जो कंफ्यूज वाले क्वेश्चन है, तो अगर आप लोगों को इसका आंसर मिलता है तो इसको कमेंट बॉक्स में आप आंसर दे सकते हैं। वैसे इसमें पूरा सॉल्व कराने की कोशिश किए हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो 13 नवंबर का जो एग्जाम है सॉल्व है, आगामी एग्जाम जो होने वाले हैं जैसे नेट के या अदर एग्जाम, तो उसके लिए बहुत ही बेनिफिट होगा। तो इसको भी आप लोग एक बार रिवाइज कर लीजिए, खासकर जो नए छात्र हैं, ASSISTANT PROFESSOR का एग्जाम नहीं दिए उनके लिए ये है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए इसमें पहला क्वेश्चन था, यानी 31 नंबर से शुरू होगा, यानी 30 क्वेश्चन आपका जीएस का आया हुआ था। तो ये वैकल्पिक विषय लिए हैं, इसमें पार्ट 2 है history से। दिया है कुबू कुतुबन कुतुबन ने एक रहस्यात्मक प्रेमाख्यान के काव्य पुस्तक हिंदी में लिखी, इसका नाम बताना है। तो हिंदी में लिखी, इसका नाम बताना है, क्या इसका नाम है? तो इसका राइट देखिए आंसर हो जाएगा इसमें ये मृगावती, मृगावती। क्वेश्चन नंबर 32 है, 32 नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ये पूछा है, कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है। The Raj of Rani Meena Bhargav, ये जो है इसका राइट आंसर सी होगा, ये सुमेलित नहीं है इसमें। इसे मार्क कर दिए हैं पहले से, फिर भी मार्क कर दे रहे हैं यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 33 है, नीले पानी की नीति, जिसको इंग्लिश में ब्लू वाटर पॉलिसी कहा जाता है, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है फ्रांसिस्को डी अल्मेडा से। राइट आंसर है उसका होगा बी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, 1842 के बुंदेला विद्रोह के दमन में किसने अंग्रेजों की मदद की थी? दिया है हृदय शाह या गसज या मर्दन सिंह या जवाहर सिंह। तो इसमें देखिए कंफ्यूज बनाया गया है आंसर इसका। अगर आप लोगों को इसका आंसर मिलता है तो आप कमेंट में कर सकते हैं कौन सा आंसर होगा चौंतीस नंबर का। इसको हम छोड़ देते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस आते हैं। दिया है इसमें अठ सोलह सौ नब्बे में जाब चरनाक ने अंग्रेज कोठी कहाँ स्थापित की थी? तो ये स्थापित की थी कहाँ पर? कलकत्ता यानी कोलकाता। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध की पहली लड़ाई कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी कहाँ पर? मुदकी में। कहाँ पर हुई थी? मुदकी में। छत्तीस का राइट आंसर ये होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, दिया है निम्न में से श्रीलंका का विद्यालंकार बिहार ने किसे त्रिपिटकाचार्य की उपाधि प्रदान की? तो ये उपाधि प्रदान की थी, इसका राइट आंसर देखिए इसमें डी होगा, राहुल सांकृत्यायन। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, व्यक्तिगत व्यक्तिगत का सिद्धांत किस राज्य पर अठारह सौ बावन में लागू किया गया? तो ये लागू किया गया था उदयपुर पर। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, रजत रे तथा रत्नलेखा रे ने बंगाल में ग्रामीण समाज पर अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे के प्रभाव की व्याख्या हेतु निम्नलिखित में से किस अवधारणा या परिकल्पना को प्रतिपादित किया? तो ये प्रतिपादित किया था जोतेदार परिकल्पना। इसका राइट आंसर होगा इसमें डी उनतालीस का। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, भारतीय निर्यातकों के भावी खरीदार ब्रिटिश शासनकाल में लंदन स्थित भारत सचिव को निम्नलिखित में से किसे खरीदने के लिए उसे पाउंड स्टार्लिंग भुगतान करते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें A, counselling bill. Question number इकतालीस देखिए, आर के प्रिंगल ने बॉम्बे प्रेसिडेंसी में भूमि के सर्वेक्षण के पश्चात राज्य की भू राजस्व की मांग को उत्पाद के शुद्ध मूल्य का कितना प्रतिशत तय किया था? तो ये तय किया गया था पचपन प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, बयालीस नंबर देखिए, 1917 में किसने उस प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया जो लंदन में भारत सचिव से महिलाओं को मताधिकार की मांग के लिए मिलने गया था? तो इसका जो नेतृत्व किया था वो थी सरोजिनी नायडू। इसका राइट आंसर हो जाएगा बयालीस का ए, सरोजिनी नायडू।
क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, एक प्रमुख कृति वीमेन्स मूवमेंट इन इंडिया की लेखक हैं। इसकी लेखक कौन है? तो इसकी लेखक है प्रतिमा अस्थाना। इसका राइट आंसर होगा सी, प्रतिमा अस्थाना। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, 1835 में लोक शिक्षा सामान्य समिति में शिक्षा नीति पर हुए आंग्ल प्राच्य विवाद में कौन प्राच्यवादी गुट का था? तो ये थे एच टी प्रिंसेप। इसका राइट आंसर होगा बी, चौवालीस का। क्वेश्चन नंबर 45 है, 1921 में गांधी जी की मुहिम को बढ़ाने के लिए स्वराज नामक समाचार पत्र किसने प्रारंभ किया था? तो ये प्रारंभ किया गया था सी राजगोपालचारी द्वारा। क्वेश्चन नंबर 46 है, किसने 1940 में जेल से एक पत्र लिखा जिसमें कहा कि व्यक्ति को मारना पड़ेगा, व्यक्ति को मारना पड़ेगा ताकि राष्ट्र जीवित रह सके, और आज मैं ये जरूर मारूंगा ताकि भारत स्वतंत्रता और यश प्राप्त कर सके। <coughs> तो ये पत्र किसने लिखा गया जिसमें कहा गया था? तो ये लिखे थे सुभाष चंद्र बोस ने। इसका राइट आंसर होगा सी इसमें। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसने स्वदेशी टीम नेविगेशन कंपनी की स्थापना की थी? तो ये की थी चिदम्बरम पिल्लई ने। इसका राइट आंसर होगा सी, सैंतालीस का। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, दिया है किस वर्ष तक, किस वर्ष तथा किस स्थान पर अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था? तो ये हुआ था 1936 में, कहाँ पर? लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर उनचास है, 1936 में डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस संगठन की स्थापना की थी? तो ये की थी इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की। इसका राइट आंसर हो जाएगा B, independent labour party. Question number 50 है, दिया है असहयोग आंदोलन के दौरान किसने कुमाऊं और गढ़वाल की पहाड़ियों में बेगार तथा वन कानूनों के विरुद्ध एक उग्र आंदोलन का नेतृत्व किया? तो ये किया था बद्रीदत्त पांडे ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा B, Badridutt Pandey. Question number इक्यावन आते हैं, दिया इसमें किसने न्यू लैप्स फॉर ओल्ड शीर्षक से लेखों की एक श्रृंखला प्रकाशित की जहां नरमपंथी राजनीति आलोचना प्रस्तुत की गई थी? तो ये की थी अरविंद घोष ने। इसका राइट आंसर होगा C, Arvind Ghosh. Question number बावन है, नासिक के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ए जैक्सन को गोली मारने के लिए किससे मृत्यु दंड दी गई थी? तो ये दी गई थी अनंत लक्ष्मण कन्हरे को।
क्वेश्चन नंबर तिरपन है, किसने भारत विभाजन के समय अपहृत महिलाओं को आपस में लाने की भूमिका, अग्रणी भूमिका निभाई? ये भूमिका निभाई थी मृदुला साराभाई ने। इसका राइट आंसर होगा डी, मृदुला साराभाई। क्वेश्चन नंबर चौवन है, नेहरू लियाकत समझौता 1950 किस बात से निपटने के लिए था? ये था अल्पसंख्यकों की सुरक्षा तथा अधिकार के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी। क्वेश्चन नंबर पचपन है, उद्योग विकास एवं विनिमय अधिनियम जिसने औद्योगिक क्षेत्र में लाइसेंस राज की आधारशिला रखी, संसद द्वारा कब पारित किया गया? तो ये पारित किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में। पचपन का राइट आंसर होगा ए, उन्नीस सौ इक्यावन। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा में किसने कहा था कि भारतीय सिविल सेवा के सदस्यों ने यानी भारतीय संघ के प्रति देशभक्तिपूर्ण और निष्ठा का व्यवहार किया? तो ये किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। क्वेश्चन नंबर संतावन है, उन्नीस सौ बावन के द्वितीय संशोधन अधिनियम से संविधान के किस संशोधन अनुच्छेद को संशोधित किया गया था? तो ये अनुच्छेद इक्यासी को संशोधित किया था, किया गया था। इसका राइट आंसर होगा ए इसमें। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, किस वर्ष oil and natural gas commission की स्थापना हुई थी? तो ये भी थी उन्नीस सौ छप्पन में। इसका राइट आंसर बी होगा उन्नीस सौ छप्पन। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, यहाँ पर दिया है, भारत सरकार के आणविक ऊर्जा विभाग द्वारा अंतरिक्ष अनुसंधान हेतु भारतीय राष्ट्रीय समिति की स्थापना क्यों की गई? तो इसका राइट आंसर होगा इसमें ए, अंतरिक्ष कार्यक्रम प्रारंभ करने के लिए सहायता एवं सलाह हेतु। क्वेश्चन नंबर साठ है, judgement on history and historians किसने लिखी? तो ये लिखी गई थी जे बर्कहार्ट द्वारा। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें D, J Burckhardt. Question number इकसठ देखिए, 1933 में पारित निम्नलिखित में से किस विधान ने हिटलर और उसकी सरकार को चार वर्षों के लिए निरंकुश ताकत प्रदान कर दी थी? तो ये था विशेषाधिकार अधिनियम। इसका राइट आंसर होगा ए, इकसठ का। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिएगा, the protest ethic and the spirit of capitalism किसने लिखी? तो ये लिखी थी मैक्स वेबर का। इसका राइट आंसर बी होगा मैक्स वेबर। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, यह परिकल्पना किसने प्रतिपादित की कि साम्राज्यवाद पूंजीवाद में अंतर्निहित एकाधिकार बाजार के लिए होड़ का परिणाम था? तो इसका आंसर अभी मिला नहीं है, तो इसका अगर आंसर आप लोगों को पता होगा तो कमेंट में दे सकते हैं क्या आंसर हो सकता है, इसमें हम भी सर्च करके डाल देंगे। अभी इसका आंसर खोजा जा रहा है, मिला नहीं अभी। क्वेश्चन नंबर चौंसठ नंबर देखिएगा, बाडुंग सम्मेलन में पारित तथा प्रथम नाम गुट निरपेक्ष आंदोलन शिखर बैठक में स्वीकृत सिद्धांतों में कौन सा नहीं है, ये पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर सी होगा, विदेशी आक्रमणों के विरुद्ध पारस्परिक सुरक्षा ये इसमें नहीं है। क्वेश्चन नंबर <clears throat> पैंसठ है, नेल्सन मंडेला को जेल की सजा कब मिली थी? ये मिली थी सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में, सॉरी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ चौंसठ है। क्वेश्चन नंबर छाछठ देखिए, इनमें से कौन सा संगठन विदेशी पूंजी विदेश और विदेशी व्यापार के उदारीकरण पर बल देता है? तो ये देता है विश्व व्यापार संगठन। इसका राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, दीवान मखफी, दीवान मखफी की रचना किसने की थी? तो ये की थी जेबुन्निसा ने, औरंगजेब की पुत्री थी जेबुन्निसा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखिए, मौलाना बहारी द्वारा सोलह सौ तिहत्तर चौहत्तर में लिखित वैज्ञानिक विश्वकोश का क्या नाम है? इसका भी आंसर कंफ्यूज में है। अगर आप लोगों को इसका अड़सठ का क्वेश्चन मिलता है तो आप आंसर इसमें कमेंट में दे सकते हैं क्या हो सकता है इसका। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, फक्र ए मुद्दाविगर मुद्दावियर द्वारा युद्ध कला पर लिखी गई पुस्तक का नाम बताइए। तो इसका नाम था Abad ul Harb. Right answer D होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य में आया था? तो देवराय द्वितीय के। आसान क्वेश्चन था। सुल्तानगढ़ी का मकबरा था कहाँ? सुल्तानगढ़ी मकबरा था किसका है ये? नसरुद्दीन महमूद का। इसका राइट आंसर बी होगा इसमें इकहत्तर का। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखिए, वैष्णव संत अंडाल को कौन सा मंदिर समर्पित है? तो ये समर्पित है श्री विल्लुपुथ। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा बहत्तर का। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखने की परंपरा भारत में किस सुल्तान ने शुरू की थी? तो ये शुरू की थी इल्तुतमिश ने। इसका राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पर आते हैं, विद्वान विद्या चक्रवर्तीन का संरक्षक कौन था? ये था बीर बल्लाल तृतीय। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, रायचूर के युद्ध में कौन पराजित हुआ था? तो इस्माइल आदिल शाह ये पराजित हुआ था। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, आक्रांता मुगल सेना की नाक काटने के लिए कौन प्रसिद्ध है? तो गढ़वाल की रानी कर्णावती। इसका राइट आंसर होगा ए इसमें। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर आते हैं, दिया है मेरुतुंग की प्रबंध चिंतामणि के अनुसार निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद गोरी को हराया था? यह हराया था नायकी देवी ने। इसका राइट आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, सिकंदर लोदी ने जब आक्रमण किया और दुर्ग न जीत पाया तो उस समय ग्वालियर का तोमर शासक कौन था? तो ये था मान सिंह। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, मान सिंह।
क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, किस मुगल सेनापति के विरुद्ध रानी दुर्गावती ने अपना अंतिम युद्ध लड़ा था? तो ये लड़ा था आसफ खां के विरुद्ध। इसका राइट आंसर सी होगा उन्यासी का। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, राजस्व प्रणाली के अंतर्गत खालसा क्षेत्रों में मापन प्रणाली के स्थान पर उपज के बंटवारे की प्रथा लाने की दिशा में ठोस कदम निम्नलिखित में से किसके द्वारा उठाया गया था? तो ठोस कदम उठाया गया था ये गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा। अस्सी का राइट आंसर होगा इसमें सी। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, उत्तराधिकार के युद्ध में शाहजहां के कौन से पुत्र ने बहादुरपुर के युद्ध बहादुरपुर के युद्ध में लड़ाई की थी? इस पुत्र का नाम था शाह सूजा। इसका राइट आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर बयासी है, चौथ का कितना भाग मोकासा कहलाता था? तो दो तिहाई भाग जो है मोकासा कहलाता था। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, महसूल से क्या अभिप्राय है? तीसरा अभिप्राय है अपेक्षित राजस्व से, यानी अपेक्षा से अधिक राजस्व मिलना उसी को महसूल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, मुर्शिद कुली खान ने जब्ती व्यवस्था कहाँ प्रारंभ की थी? तो ये की थी दक्कन में। क्वेश्चन नंबर पचासी है, शिवाजी के अष्ट प्रधान के सदस्य के रूप में सामान्य प्रशासन का प्रभारी कौन था? तो ये था मोरो त्रैबंक पिंगल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए इसमें। क्वेश्चन नंबर छियासी है, छियासी नंबर देखिए, शिवाजी के वह वित्त मंत्री कौन थे जिन्होंने परवर्ती मराठा शासकों का भी मार्गदर्शन किया? तो ये थे रामचंद्र पंत वाडेकर। डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्तासी है, दिल्ली के किस सुल्तान ने चराई कर लगाया था? तो ये लगाया था अलाउद्दीन खिलजी ने चराई कर। क्वेश्चन नंबर पचासी है, किसने लिखा कि ब्रिटिश काल के आधुनिक मजिस्ट्रेट और कलेक्टर शेर शाह के सिकदार ए सिकारादान के वैधानिक उत्तराधिकारी थे? तो ये थे के आर कानगो द्वारा। क्वेश्चन नंबर नवासी है, सिंचाई कर लगाने वाला प्रथम सुल्तान, तो ये था फिरोज शाह तुगलक, सिंचाई कर भी लगाया था ये। <clears throat> क्वेश्चन नंबर नब्बे है, शेर शाह के प्रशासन में राय का क्या तात्पर्य है? राय का तात्पर्य राज्य की मांग से, इसका राइट आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे आते हैं, शेर शाह का चांदी का रुपया कितने ग्रेन का होता था? तो ये होता था, इसमें देखिए वैसे तो 180 ग्रेन का होता था, लेकिन 180 ग्रेन नहीं दिया, तो इसका निकटतम आंसर इसमें डी होगा, 178 नहीं होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर बानवे है, औरंगजेब ने जजिया कब लगाया? तो ये लगाया था सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में। राइट इसका आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, दिया इसमें मुगल प्रशासन में सावनीह निगार का क्या कार्य है? सावनीह निगार पूछा है, का क्या कार्य है? जागीरदारी पर नियंत्रण। इसका राइट आंसर इसमें ये होगा, जागीरदारी पर नियंत्रण। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, अकबर के शासनकाल के किस वर्ष में मनसब प्रदान किया गया था? तो ये मनसब प्रदान किया गया था शासन के, इसमें राइट आंसर देखिए बी होगा, डी होगा, बारहवें वर्ष, ग्यारहवें वर्ष नहीं होगा इसमें, बारहवें वर्ष। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, नयंकार व्यवस्था कहाँ प्रचलित थी? नयंकार व्यवस्था कहाँ प्रचलित थी? बहमनी साम्राज्य में, विजयनगर साम्राज्य में, मालवा क्षेत्र में या गुजरात प्रशासन में? इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी, विजयनगर साम्राज्य में। नयंकार व्यवस्था कहाँ पर थी प्रचलित? विजयनगर साम्राज्य में। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, मलिक उस सुआर की उपाधि किस कवि को दी गई थी? तो ये दी गई थी शेख अब्दुल फैजी को। इसका राइट आंसर होगा इसमें शेख अब्दुल फैजी को। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, सल्तनत काल में कूफी क्या था? कूफी क्या था? तो कूफी जो है कुरान संबंधित सुलेख था एक प्रकार का, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, the technique of Mughal painting के लेखक कौन हैं? The technique of Mughal painting के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं मोती चंद्र। इसका राइट आंसर सी होगा, मोती चंद्र। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे देखिएगा, होला मोहल्ला किसने प्रारंभ किया? होला मोहल्ला किसने प्रारंभ किया था? तो ये किया था हर गोविंद ने, गुरु हर गोविंद ने। बीस का राइट आंसर हो जाएगा निन्यानवे का। सौवां और अंतिम क्वेश्चन है, कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसमें निम्बकाचार अद्वैतवाद, ये जोड़ा जो है सही नहीं है। तो ये हो गया आपका ASSISTANT PROFESSOR का एग्जाम history सब्जेक्ट का, जो 13 नवंबर को एग्जाम कराया गया था। तो इसमें जो अगर देखा जाए तो 3-4 क्वेश्चन ऐसे हैं जिसका आंसर नहीं मिला है। अगर आप लोगों को आंसर मिलता है तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं इसका आंसर। वैसे मैं सर्च करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर डाल दूंगा। तो, तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।